दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class tenth exercise five point three. इसके पिछली exercise five point question number seven आप लोग के सामने है कि उस Ap के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें d का मान दिया है सात और बाईसवां पद एक सौ उनचास दिया हुआ है। तो चलिए जो दिया उसको लिख लेते हैं। D का वैल्यू है सेवन और a twenty two यानी कि a plus twenty one D का वैल्यू दिया है एक सौ उनचास। यहाँ से हम a का वैल्यू निकाल सकते हैं, d का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे, a plus twenty one into seven equal to one forty nine हो जाएगा। तो a plus twenty one into seven कितना हो जाएगा, one four seven equal to one forty nine. अब a का वैल्यू क्या हो जाएगा, one forty nine minus one forty seven, तब a का वैल्यू फोर्टी नाइन में फोर्टी सेवन गया तो दो बचेगा। A का वैल्यू निकल गया टू। निकालना क्या है, बाईस पदों का योग यानी कि एस ट्वेंटी टू। हम लोग जानते हैं एस एन का वैल्यू क्या होता है, एन अपॉन टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d. अब यहाँ पर एस एस ट्वेंटी टू यानी कि एन का वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी टू है, तो क्या हम एन की जगह पर ट्वेंटी टू पुट कर सकते हैं? तो यहाँ पर इसको इसी प्रकार से लिख देते हैं, ए का मान टू टू जब फोर हो जाएगा, एन ट्वेंटी टू यानी कि यहाँ पे हो जाएगा twenty two minus one twenty one, d का वैल्यू है सेवन। चलिए ट्वेंटी टू में टू को डिवाइड देंगे तो इलेवन हो जाएगा, फोर प्लस इक्कीस को सात से गुणा करते हैं तो one forty seven, one forty seven और फोर तो eleven into one forty seven और फोर कितना हो जाएगा वन फिफ्टी वन, और वन फिफ्टी वन को इलेवन से गुणा करने पर आ जाएगा वन सिक्स सिक्स वन। चलिए तो ये आपका आंसर। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट आप लोग के सामने है कि उस Ap का प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसके दूसरे और तीसरे पद क्रमशः चौदह और अठारह है। तो क्या दिया हुआ है, ए टू मतलब ए प्लस डी का वैल्यू है फोर्टीन, इक्वेशन वन मान लेते हैं, और फिर ए थ्री मतलब कि a plus two D का वैल्यू दिया है एटीन, इसको इक्वेशन टू मान लेते हैं। अब अगर हम बात कर लेते हैं समीकरण दो को एक से, यहाँ लिखेंगे समीकरण दो को एक से, तो पहले समीकरण दो को लिखेंगे, फिर समीकरण एक को लिखेंगे। अब इनको घटाएंगे, तो घटाने के लिए सिंबल को चेंज किया जाता है। ये आपका कट जाएगा, ए में ए, यहाँ पे टू ए में वन ए माइनस होगा क्योंकि प्लस और माइनस मिलकर के माइनस होता है, तो ओनली डी होगा। और ये फोर्टीन में एटीन में फोर्टीन गया तो फोर बचेगा। डी का वैल्यू फोर लिखते हैं, डी के मान को समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या है, a plus d equal to fourteen, और d के जगह पर फोर रखेंगे तो अगला स्टेप क्या हो जाएगा, a plus four equal to fourteen, मतलब a का वैल्यू निकल जाएगा टेन। अब a का वैल्यू टेन है तो एस फिफ्टी वन का वैल्यू निकालना, एस फिफ्टी वन का वैल्यू, तो एस एन वाला फॉर्मूला पुट करेंगे जिसमें एन का वैल्यू फिफ्टी वन आएगा। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं एन बटे two, two a plus n minus one into d. अब यहाँ पर एन का वैल्यू फिफ्टी वन, तो यहाँ लिखना पड़ेगा फिफ्टी वन बटे टू, टू ए, ए का वैल्यू है टेन, तो टेन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे twenty, n fifty one, fifty one में वन माइनस हो जाएगा तो फिफ्टी बचेगा, और डी का वैल्यू है फोर, तो यहाँ पर फोर लिखना पड़ेगा। Fifty one upon two, twenty plus ये कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। Fifty one upon two into two two zero, इसको कट करेंगे तो वन वन जीरो हो जाएगा। कुल मिलाकर के answer fifty one into one one zero आएगा। तो फिफ्टी वन को वन वन जीरो से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव सिक्स वन जीरो इसका आंसर आएगा। अगला question question number ten, question number nine जो है वो आसान ही है। क्वेश्चन नंबर नाइन एक बार पढ़ लेते हैं कि यदि किसी एपी के प्रथम सात पदों का योग उनचास दिया हुआ है और सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी दिया हुआ तो एन निकालना है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, एस एन के थ्रू से इक्वेशन निकालिएगा और एन का वैल्यू जो है वो दोनों को निकाल करके एक किसी का वैल्यू को इक्वेशन एक में पुट करने पर एन का वैल्यू निकलेगा। एस एन वाला फॉर्मूला से एन निकलेगा और एस एन वाला फॉर्मूला अभी डिस्कस कर चुके हैं, एन बटे टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d. चलिए ये आपका एच डब्ल्यू रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप लोग के सामने है यहाँ पर, ये थोड़ा सा हार्ड है। दर्शाइए कि ए वन ए टू इस प्रकार से ए एन से एक ए पी बनती है यदि ए एन नीचे से दिए अनुसार परिभाषित है, जैसे क्वेश्चन वन में यहाँ पे दिया हुआ है A N equal to three plus four N है, साथ ही और यहाँ पर अगेन दिया हुआ है A N equal to nine minus five N, साथ ही प्रत्येक स्थिति में प्रथम पंद्रह पदों का योग इसमें ज्ञात करना है। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि पहला नंबर यहाँ पे लिखते हैं, पहला नंबर में क्या लिखा हुआ है, A N equal to three plus four N, ठीक है। अगर हम n को n के मान को वन रखते हैं तो ए वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, three plus four into one यानी कि फोर, यानी कुल मिला के सेवन। अगर हम n का वैल्यू को टू रखते हैं तो क्या हो जाएगा, A two equal to three plus two into four यानी कि एट यानी कि इलेवन। और वहीं पर अगर हम n का वैल्यू थ्री रखते हैं, n का वैल्यू थ्री रखते हैं तो ए थ्री का मान कितना हो जाएगा, three plus four into three यानी ट्वेल्व, और ट्वेल्व और थ्री मिल करके बन जाएगा फिफ्टीन। तो ए पी क्या बन जाएगा, ए पी हो जाएगा सेवन इलेवन फिफ्टीन, ऐसे बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। और लास्ट यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ए एन का वैल्यू लास्ट टर्म है, nth term है आपका प्लस फोर एन, यहाँ पे जो दिया हुआ है थ्री प्लस फोर एन, ये nth term है। चलिए तो देखा जाए तो फिफ्टींथ टर्म निकालना है। फिफ्टींथ टर्म यानी कि एस फिफ्टीन, जिसमें एन का वैल्यू पंद्रह होना चाहिए। तो फॉर्मूला हम लोग जानते हैं एन बटे टू टू ए, तो टू ए देखा जाए तो ए का वैल्यू सेवन है तो टू ए यानी कि हो जाएगा फोर्टीन, एन पंद्रह, पंद्रह माइनस एक यानी कि चौदह हो जाएगा, और डी डी क्या हो जाएगा, इलेवन में सेवन गया तो डी का वैल्यू यहाँ पर फोर निकल गया। अब अगर इन वैल्यू को अगर पुट सॉल्व करेंगे तो फिफ्टीन अपॉन टू यहाँ पर हो जाएगा फोर्टीन प्लस चौदह को चार से गुना करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टी सिक्स। तो फिफ्टीन अपॉन टू गुना ये दोनों को अगर हम करते हैं प्लस तो हो जाएगा सत्तर, और सत्तर को दो से डिवाइड देंगे तो पैंतीस आएगा। कुल मिला करके पंद्रह गुणा पैंतीस बराबर कितना हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस। ये पहला का आंसर निकला। उसी प्रकार से दूसरा नंबर क्या लिखा हुआ, क्वेश्चन नंबर इसका सेकंड है, ए एन का वैल्यू दिया है n nine minus nine minus five n, ठीक है। तो चलिए फिर से इसी प्रकार से बनाते हैं। सेकंड वाला यहाँ पे लिखते हैं A N equal to क्या दिया हुआ है, सेकेंड वाला नाइन माइनस फाइव एन, तो एन का वैल्यू वन रखते हैं, एन का वैल्यू वन, तो A one equal to nine minus five यानी कि फोर। अब एन के जगह पर टू रखते हैं तो ए टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन माइनस फाइव टू जा टेन यानी कि माइनस वन। और एन का वैल्यू थ्री रखते हैं तो ए थ्री का वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन माइनस पाँच तीन पंद्रह यानी कि माइनस सिक्स। तो ए पी क्या हो जाएगा, four minus one minus six. और लास्ट है आपका nth term वाला एन माइनस फाइव एन। तो हमें क्या वैल्यू निकालना है, एस फिफ्टीन का वैल्यू निकालना है। तो फॉर्मूला होता है एन बटे टू, टू ए यानी कि चार दुगनी एट, ठीक है ना, टू ए प्लस फिर एन माइनस वन, एन है फिफ्टीन माइनस वन यानी फोर्टीन इंटू डी, और डी का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस वन माइनस फोर यानी माइनस फाइव डी का वैल्यू निकलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा माइनस फाइव। चलिए तो अब यहाँ पे लिखना पड़ेगा एस फिफ्टीन का वैल्यू, तो टोटल कितना हो जाएगा, चौदह को पंद्रह से गुना करते हैं, यहाँ पर टू आएगा, मतलब कि पंद्रह बटे two eight plus minus minus और चौदह पच्चे चौदह पच्चे कितना होता है, चौदह पच्चे सत्तर, सत्तर में आठ को माइनस करते हैं, चिन्ह रहेगा माइनस का क्योंकि सत्तर बड़ा है, सत्तर में आठ माइनस करेंगे तो आएगा सिक्सटी टू, ये सिक्सटी टू गया थर्टी वन बार, पंद्रह गुणा माइनस थर्टी वन, तो कुल मिलाकर के आंसर कितना आएगा माइनस फोर सिक्सटी फाइव। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर टेन भी क्लियर। चलिए next question number eleven. Question number eleven आप लोग के सामने है कि यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग, यहाँ पे योग होना चाहिए, four n minus n square है, तो इसका प्रथम पद अर्थात एस वन क्या है, प्रथम दो पदों का योग क्या है, और फिर दिया हुआ दूसरा पद क्या है, इसी प्रकार तीसरे, दसवें और एनवें पद ज्ञात कीजिए। तो बहुत सारा क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, तो इन सबको एक एक करके हम लोग डिस्कस करें। तो सबसे पहले डेटा को लिखते हैं। यहाँ पे प्रथम एन पदों का योग दिया हुआ, ठीक है, मतलब कि एस एन का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ, और एस एन का वैल्यू कितना दिया हुआ यहाँ पे लिखते हैं, एस एन का वैल्यू दिया हुआ है फोर माइनस हाँ sorry four n minus n square, इसको हम इक्वेशन नंबर वन पुट करते हैं।
ठीक है। और अगर हम n की जगह पर n minus one अगर रखा जाए, है ना, यहाँ पे लिखते हैं यदि n के जगह पर n minus one रखने पर तो क्या हो जाएगा, n के जगह पर n minus one रखने पर तो फोर हो जाएगा n minus one, और फिर इस n के जगह पर भी लिखेंगे n minus one का होल स्क्वायर। इसको ध्यान से देखिए, ये वन है तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ब्रैकेट को तोड़ने पर फोर एन और फिर four minus one, four n को मल्टीप्लाई करेंगे फोर एन आ जाएगा, माइनस फोर वन जब फोर। यहाँ पर भी लगभग लगभग उसी प्रकार से हमें सॉल्व करना है। ये तो हो जाएगा a minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर मतलब n square minus two a b यानी two n minus one sorry plus one का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन ही होगा, ठीक है। और फिर लास्ट में फिर ब्रैकेट को तोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर एन माइनस फोर, ये हो जाएगा माइनस एन स्क्वायर, माइनस और माइनस मिल करके प्लस टू एन, फिर माइनस और प्लस मिल करके माइनस वन, यहाँ पर एन आएगा। अब टू एन और फोर एन में टू एन को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, सिक्स एन। पहले तो माइनस एन स्क्वायर लिखेंगे और ये हो जाएगा प्लस सिक्स एन, और यहाँ पर माइनस फोर और माइनस वन मिल करके माइनस फाइव हो जाएगा। इसको इक्वेशन क्या मानेंगे, इसको इक्वेशन मानेंगे टू, और ये किसका वैल्यू आया, एस एन माइनस वन का वैल्यू, ठीक है ना, एस एन माइनस वन का वैल्यू आया। सब में वही चीज लिखा आएगा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट लिख सकते हैं कि अतः एनवा पद जो है ए एन, ठीक है ना, बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा अतः एनवा पद ए एन बराबर क्या हो जाएगा, तो S n minus S n minus one हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं ए एन बराबर एस एन का वैल्यू कितना दिया है, four n minus n square, four n minus n square minus और एस एन माइनस वन का वैल्यू कितना, इतना सारा है, तो इसको ब्रैकेट में लिखेंगे minus n square plus six n minus five, इतना सारा। अब अगर बात किया जाए इस माइनस को, ब्रैकेट को हटाएंगे तो यहाँ पर एन का वैल्यू आएगा, एन का वैल्यू आएगा फोर एन स्क्वायर, ये फोर एन स्क्वायर नहीं है, फोर एन है, ठीक है। इसको कट करना है, इसको कट करना, ठीक है, ये कुछ नहीं, फोर एन माइनस हो जाएगा आपका क्या है एन स्क्वायर, फिर minus minus plus n square, फिर इस माइनस को इस प्लस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्स एन, फिर माइनस माइनस प्लस फाइव, ये हो गया आपका ए एन का वैल्यू। तो देखते हैं कहीं पर अगर प्लस माइनस कट जाता है तो ये आपका माइनस सिक्स एन और प्लस फोर एन, तो प्लस माइनस माइनस यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू एन और प्लस फाइव, कुल मिलाकर के ये आपका ए एन का वैल्यू आया, ठीक है। तो एस वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, इसमें क्या करेंगे एस वन यानी कि एन के जगह पर वन पुट करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिख रहा है एस वन, तो एस वन का वैल्यू के लिए एन का वैल्यू वन पुट करेंगे, minus two into one plus five यानी कि माइनस टू प्लस फाइव, कुल मिलाकर के थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। प्रथम दो पद, तो प्रथम दो पद अगर देखा जाए तो एस टू निकालते हैं, यहाँ पे लिखेंगे क्या, प्रथम दो पद, तो उसके लिए पहले हम क्या लिखेंगे एस टू, है ना, ध्यान से देखिए, ठीक है, एस टू, तो एस टू के लिए यही क्वेश्चन पुट करेंगे और एन के जगह पर हम टू पुट करेंगे, ठीक है। चलिए तो एस टू और एस थ्री निकाल रहे हैं, minus two into two plus five यानी कि माइनस फोर प्लस फाइव यानी कि वन, और S three minus two into three plus five यानी कि माइनस सिक्स प्लस फाइव यानी कि माइनस वन। चलिए और एक बच गया टेंथवा पद, ठीक है, टेंथ हुए और एंथ हुए, एंथ नंबर, तो एंथ नंबर तो वैसे ए एन का वैल्यू तो निकल गया, ये वाला है, ये तो आपका ए एन का वैल्यू निकला था, ठीक है। कहाँ कहाँ मेरा आंसर निकला, पहले ये है, ठीक है, उसके बाद ये वैल्यू है, फिर यहाँ पर एक वैल्यू ये है, फिर एक वैल्यू, सॉरी ये आपका अगला स्लाइड है। तो इतना तो निकल गया था। अब हम लोग निका, निकालेंगे एंथवा पद, टेंथ पद, ठीक है ना, मतलब ए जो है टेन का वैल्यू निकालेंगे। तो ए टेन का वैल्यू के लिए हम लोग जानते हैं कि ए एन का वैल्यू क्या निकला था, ए एन का वैल्यू निकला था minus two n plus five. बस यहाँ पे एन के जगह पर क्या लिखना है, टेन लिखना है, तो minus two into ten plus five. तो अगला स्टेप में माइनस ट्वेंटी प्लस फाइव यानी कि माइनस फिफ्टीन आ गया टेंथ पद। तो इतना सारा क्वेश्चंस और ये कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप लोगों के सामने है कि ऐसे प्रथम चालीस यानी कि चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छह से विभाज्य है। छह से विभाज्य चालीस धन पूर्णांक आप लोग को ज्ञात करना है, ठीक है, चालीस धन पूर्णांक। चलिए, तो छह से विभाज्य यानी कि छह का टेबल हो जाएगा Ap में। तो यहाँ पर अगर देखा जाए Ap अगर लिखेंगे तो छह, बारह, अठारह ऐसे ऐसे करते करते क्या हो जाएगा फोर्टीन्थ टर्म तक एस एन निकालना है। तो ए का वैल्यू सिक्स, डी का वैल्यू ट्वेल्व माइनस सिक्स यानी कि सिक्स, एन का वैल्यू फोर्टी, निकालना क्या है एस एन का वैल्यू। हम लोग जानते हैं एस एन का फॉर्मूला होता है एन बटे two, two A plus n minus one into D. अब एन का वैल्यू फोर्टी है तो यहाँ पे ट्वेंटी हो जाएगा, टू ए यानी कि ट्वेल्व प्लस एन का वैल्यू फोर्टी यानी कि थर्टी नाइन यहाँ पे हो जाएगा, डी का वैल्यू सिक्स है, twenty twelve plus thirty nine into six कितना आएगा, thirty nine into six two thirty four. अब ये ट्वेंटी इन दोनों को ऐड करते हैं, ये मल्टीप्लाई में आ जाएगा, इन दोनों को ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स फोर और टू। और टू फोर्टी सिक्स को ट्वेंटी से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर नाइन टू जीरो, ये आपका आंसर निकल गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी लगभग इसी प्रकार से है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोग के सामने है कि एट के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात कीजिए। पंद्रह पंद्रह गुणज एट का प्रथम, तो Ap क्या हो जाएगा इस कंडीशन में आठ सोलह चौबीस ऐसे करते करते फिफ्टींथ टर्म, तो ए क्या निकल जाएगा एट, डी सोलह में आठ गया एट, एन पंद्रह, निकालना क्या है एस एन मतलब एस फिफ्टीन। फॉर्मूला पहले लिखेंगे एन बटे two, two A plus n minus one into D. अब एन जैसे कि पंद्रह है तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा पंद्रह बटे टू, टू ए यानी कि आठ दुगनी सोलह प्लस एन पंद्रह, पंद्रह माइनस वन यानी कि हो जाएगा फोर्टीन और डी हो जाएगा आपका एट। पंद्रह बटे दो यहाँ पे हो जाएगा sixteen plus fourteen into eight कितना होता है, फोर्टीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बारह, एक सौ बारह को सोलह से गुणा करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा कुल मिला के एस एन का वैल्यू पंद्रह बटे टू गुना ये कितना हो जाएगा छः दो आठ दो और एक, एक सौ अट्ठाईस। अब दो का टेबल से एक सौ अट्ठाईस को कट करते हैं तो सिक्सटी फोर बार में पंद्रह गुना सिक्सटी फोर कितना हो जाएगा, पंद्रह गुना सिक्सटी फोर नौ सौ साठ, और ये आपका आंसर।
इसी प्रकार से क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आप लोग के सामने कि जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। जीरो और पचास के बीच विषम संख्या निकालना है, तो सबसे पहले A P देख लेते हैं। लिखना है यहाँ पे, अतः जीरो से पचास के बीच विषम संख्या, तो क्या क्या हो जाएगा, सबसे पहले एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पाँच, सात, ऐसे करते करते लास्ट डिजिट आएगा पचास के आगे फोर्टी नाइन, विषम संख्या है। तो यहाँ पर ये तो आपका A P है, ए क्या हो जाएगा वन, डी क्या हो जाएगा थ्री में वन गया तो टू बचेगा, और लास्ट डिजिट जो है ना वो ए एन है फोर्टी नाइन। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, योग ज्ञात करना है, ठीक है, टोटल। तो पहले तो हम एन निकालेंगे क्योंकि इसमें एन दिया नहीं है, और एस एन निकालने के लिए ए डी और एन का होना जरूरी है। तो ए एन के फॉर्मूला से एन निकालेंगे, then S N complete करेंगे, एस एन का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले ए एन से एन निकालते हैं। ए एन का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, A plus N minus one into D. A N के जगह पर फोर्टी नाइन लिखते हैं, ए के जगह पर वन, एन तो निकालना ही है, और डी के जगह पर टू, ये वन उधर जाएगा तो फोर्टी एट हो जाएगा, n minus one into two, और टू मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में, n minus one equal to forty eight divide by two, कुल मिला करके n minus one equal to forty eight को टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, तो एन का वैल्यू कितना हो जाएगा पच्चीस। अब एस एन निकालना, अतः एस एन, तो फॉर्मूला क्या होता है, एन बटे two, two A, two A का मतलब हो गया दो गुना एक, तो दो हो जाएगा, two A plus n minus one, n minus one का मतलब हो गया पच्चीस माइनस वन, तो चौबीस इंटू डी, डी यानी कि टू। चलिए फॉर्मूला में वैल्यू भी पुट कर दिए, तो यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस बटे दो, टू प्लस चौबीस दूनी अड़तालीस, और अड़तालीस दो पचास, तो पच्चीस बटे दो गुना पचास, ये दो का टेबल में पच्चीस बार में, कुल मिला के पच्चीस गुना पच्चीस, तो बताइए पच्चीस का स्क्वायर कितना होता है, छह सौ पच्चीस, तो छह सौ पच्चीस आंसर निकल गया। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निर्णय निर्माण कार्य से संबंधित किसी ठेके ने एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को विलंब से पूरा करने के लिए जुर्माना लगाने का प्रावधान इस प्रकार किया है, ठीक है ना। पहले दिन के लिए दो सौ, दूसरे दिन के लिए अढ़ाई सौ, तीसरे दिन के लिए तीन सौ इत्यादि, और अर्थात प्रत्येक उत्तरोत्तर दिन के लिए जुर्माना अपने से ठीक पहले दिन के जुर्माना से पचास अधिक है। इस ठेकेदार को जुर्माना के रूप में कितनी राशि ऐठा राशि ऐड करनी पड़ेगी, जो भी है अदा करनी पड़ेगी, यहाँ पे अदा होना चाहिए, कितनी राशि अदा करना पड़ी करनी पड़ेगी करना पड़ेगी जो भी है, यदि वह इस कार्य को तीस दिन का विलंब कर देता है। देखिए एक दिन का विलंब अगर करता है तो पचास रुपये अधिक देना पड़ेगा, तो और तीस दिन का विलंब करेगा तो उसको कितना देना पड़ेगा वो हमें A P के थ्रू से निकालना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जैसे कि दो सौ है, फिर ढाई सौ है, फिर तीन सौ है, इसका मतलब है कि पचास पचास रुपये बढ़ते जा रहा है जितना विलंब करेगा, और तीस दिन का विलंब पूछ रहा है। तो हम पहले A P लिखेंगे, पहले है दो सौ, फिर है ढाई सौ, फिर है तीन सौ, और ऐसे करते करते वो कितना तक, तीस दिनों तक, मतलब थर्टींथ टर्म, ठीक है, ये टर्म है। तो हमें जो है ए का वैल्यू निकला टू हंड्रेड, डी का वैल्यू निकला फिफ्टी, मतलब अढ़ाई सौ में दो सौ गया तो फिफ्टी, और एन का वैल्यू निकला थर्टी। तो क्या निकालना है, एस थर्टी का वैल्यू निकालना है, मतलब एस एन का वैल्यू, फॉर्मूला हम लोग जानते हैं एन बटे two, two A plus N minus one into D. अब यहाँ पर अगर देखा जाए एन थर्टी है तो ये हो जाएगा पंद्रह, टू ए मतलब दो को टू टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हो जाएगा फोर हंड्रेड, एन है तीस माइनस वन और इंटू ये माइनस वन है और इंटू डी, और डी का वैल्यू हो जाएगा आपका पचास, तो पंद्रह चार सौ प्लस ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन इंटू फिफ्टी। तो अगला स्टेप देख लेते हैं, यहाँ पर लिखते हैं एस थर्टी का वैल्यू, तो कितना आएगा ट्वेंटी नाइन इंटू फिफ्टी हो जाएगा आपका पंद्रह चार सौ plus twenty nine into fifty कितना हो जाएगा चौदह सौ पचास, तो पंद्रह गुना चार सौ प्लस चौदह सौ पचास कितना हो जाएगा अठारह सौ पचास, और अठारह सौ पचास को पंद्रह सौ गुना करेंगे तो सत्ताईस हजार सात सौ पचास इसका आंसर निकल जाएगा।
चलिए, इसका मतलब है कि तीस दिन अगर लेट करेगा तो उसको जुर्माना के तौर पर सत्ताईस हजार सात सौ पचास रुपया पेनल्टी पर देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि यदि स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक के साथ नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ की राशि रखी गई, यदि प्रत्येक पुस्तक अपने से ठीक पहले पुस्तक से बीस रुपया कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मन मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे मन नहीं होगा, मान होगा, मान ज्ञात करना। तो क्या दिया हुआ है, सात नकदी है तो एन का वैल्यू सात और एस सेवन का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है, टोटल राशि सेवन हंड्रेड और कम हो रहा हर एक बार, एंड डी का वैल्यू कम हो रहा है ना, तो माइनस ट्वेंटी रखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए इसके जरिए हम ए का वैल्यू निकालते हैं। तो हम लोग जानते हैं S N equal to formula क्या होता है कि एन बटे two, two A plus N minus one into D. S N का वैल्यू सेवन हंड्रेड, एन का वैल्यू सेवन, तो सेवन बटे टू, टू ए, यहाँ पे टू ए भी पुट करना पड़ेगा और एन का वैल्यू है सेवन, तो सेवन माइनस वन यानी कि सिक्स इंटू माइनस ट्वेंटी, ये ऊपर जाएगा और ये नीचे आ जाएगा, यानी कि सात सौ into two upon seven equal to, इधर देखते हैं टू ए और ये हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी को सिक्स से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, माइनस एक सौ बीस, छः दुगनी बारह, ठीक है, माइनस एक सौ बीस हो जाएगा। ये कटेगा एक सौ बार में, कुल मिला के यहाँ पे दो सौ होगा, एक सौ को दो सौ गुना करेंगे तो तो हो जाएगा आपका two hundred equal to two A minus one hundred twenty, one hundred twenty इधर आएगा तो two A equal to two hundred plus one hundred twenty, तो two A equal to three hundred twenty, A equal to three hundred twenty upon two यानी कि एक सौ साठ। ए का वैल्यू निकलेगा एक सौ साठ, तो Ap क्या हो जाएगा, मतलब कि जो सात पुस्तक है उनका मूल्य कितना हो जाएगा, पहला का एक सौ साठ, फिर बीस घट रहा है तो दूसरा का बीस घटा दिया जाए एक सौ चालीस, फिर उसी प्रकार से एक सौ बीस, फिर एक सौ, फिर अस्सी, फिर साठ, एक दो तीन चार पाँच छः, उसके बाद चालीस। तो इस प्रकार से पुस्तकों का मूल्य होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आगे है सेवनटीन।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, एक स्कूल के विद्यार्थियों ने वायु प्रदूषण कम करने के लिए जो भी है स्कूटर के अंदर और बाहर, स्कूल यहाँ पर होगा, हाँ स्कूल ही है, बाहर पेड़ लगाने के बारे में सोचा। यह निर्णय लिया गया कि प्रत्येक कक्षा का प्रत्येक अनुभाग अपनी कक्षा की संख्या के बराबर पेड़ लगाएगा। जैसे कि उदाहरण के लिए कक्षा एक का एक अनुभाग एक पेड़ लगाएगा, कक्षा दो का एक अनुभाग दो पेड़ लगाएगा, कक्षा तीन का एक अनुभाग तीन पेड़ लगाएगा इत्यादि। और ऐसे कक्षा ट्वेल्थ तक के लिए चलता रहेगा। प्रत्येक कक्षा के तीन अनुभाग, प्रत्येक कक्षा के तीन अनुभाग। और इस स्कूल के विद्यार्थी द्वारा लगाए गए कुल पेड़ों की संख्या कितनी होगी, ये हमें ज्ञात करनी है। चलिए तो एक एक करके कंप्लीट करते हैं। तो टोटल जो है एक से लेकर के ट्वेल्थ बच्चे हैं, क्लास है। यहाँ पे सबसे पहले लिखना पड़ेगा कुल विद्यार्थियों का संख्या, ठीक है। यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा कुल विद्यार्थियों की संख्या, या पहले लिखते हैं कुल वर्ग, तो एक से बारह तक, एक से बारह तक हो जाएगा। और प्रत्येक कक्षा में अनुभागों की संख्या तीन, तीन अनुभाग। इसीलिए अगर बात किया जाए तो यहाँ पर हो जाएगा क्या, three A three B three C, इस प्रकार से। तो जितनी भी एपी है, यहाँ पर एपी क्या हो जाएगा, वन टू थ्री ऐसे करते करते ट्वेल्व तक चला जाएगा। तो एपी क्या हो जाएगा, थ्री को वन से गुणा करना पड़ेगा, थ्री को टू से गुणा करना पड़ेगा, थ्री को थ्री से गुणा करना पड़ेगा, ऐसे करते करते थ्री को ट्वेल्व से गुणा करना पड़ेगा। तो एपी क्या हो जाएगा, थ्री सिक्स नाइन करते करते कितना कितना हो जाएगा, पाँच चौबे छत्तीस हो जाएगा, ठीक है ना। ये आपका टोटल एपी। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, ए का वैल्यू थ्री, डी का वैल्यू डी डी यहाँ पे डी लिखना है, डी का वैल्यू थ्री, और ये आपका जो दिया हुआ है एन, एन आपका कितना हो जाएगा, ट्वेल्व है, यहाँ पे यहाँ पे ट्वेल्व लिखा हुआ ना, टोटल ट्वेल्व कक्षा के लिए है, तो एन का वैल्यू हो जाएगा बारह। तो हमें क्या निकालना है, एस एन का वैल्यू निकालना, कितनी संख्या है, तो एस फाइंड करनी है, एस ट्वेल्व का वैल्यू। तो एस ट्वेल्व का वैल्यू के लिए पहले फॉर्मूला लिखते हैं, two A plus N minus one into D. N का वैल्यू कितना है, बारह है, तो बारह बटे टू यहाँ पे लिखते हैं। ए का वैल्यू थ्री यानी कि सिक्स हो जाएगा, एन का वैल्यू बारह माइनस वन और डी का वैल्यू भी थ्री, चलिए ये सिक्स हो जाएगा, तो सिक्स प्लस यहाँ पे हो जाएगा eleven into three, six into जो भी है यहाँ पर सिक्स प्लस थर्टी थ्री लिखेंगे। अब सिक्स इंटू लिखना पड़ेगा, थर्टी थ्री और सिक्स कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, ठीक है, तो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन को सिक्स अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थर्टी फोर। तो ये हो गया टोटल वृक्षों की संख्या। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर एटीन, ये आकृति है, यहाँ से यहाँ तक अर्ध गोला है, फिर यहाँ से यहाँ तक ये अर्ध गोला है, फिर ये अर्ध गोला है, फिर यहाँ से अर्ध गोला, इस प्रकार से बढ़ते जा रहा है। इसको एल वन माना है, नीचे एल टू, फिर ये एल थ्री, फिर एल फोर, ए से बी तक का त्रिज्या है, ए से बी तक का एक छोटा सा ये त्रिज्या है। चलिए, और त्रिज्या जो है बढ़ते जा रहा है, एक जीरो पॉइंट फाइव है, फिर वन पॉइंट जीरो है, फिर टू पॉइंट जीरो है, फिर इस प्रकार से त्रिज्या बढ़ते जा रहा है, ठीक है। ये आकृति फाइव पॉइंट फोर है। तो सबसे पहले अगर बात किया जाए अर्धवृत्तों की लंबाई यहाँ पे दिया हुआ है L one, L two, L three, तो लिखना पड़ेगा यहाँ पे अतः अर्धवृत्तों की लंबाई, अर्धवृत्तों की लंबाई कितना दिया हुआ है L one, L two, L three बढ़ते जा रहा है, ठीक है ना, एल फोर तक। और अगर दिखा जाए तो R one zero point five centimetre, R two one point zero centimetre, R three two point zero centimetre, और उसी प्रकार से आगे है आर फोर, are five. तो देखिए एल वन ये जो है अर्ध परिमाप, इसका वैल्यू क्या होता है पाई आर. क्लियरली अगर बात किया जाए, ये एक गोला है मान लिया जाए, तो इसका परिधि कितना होता है सरकमफ्रेंस टू पाई are, और अर्ध परिमाप कितना हो जाएगा टू पाई are बटे टू, टू से टू कटा तो कितना बचा पाई आर, ठीक है। तो ये क्या है, यहाँ से यहाँ तक अर्ध परिमाप ही है, यहाँ से यहाँ तक देखा जाए तो ये अर्ध परिमाप ही है, तो अर्ध परिमाप का वैल्यू कितना हो जाएगा टू पाई। अगर हम इसको आर वन मानते हैं तो टू पाई सॉरी अर्ध परिमाप का वैल्यू हो गया पाई आर, और अगर आर वन हो जाए तो एल वन का वैल्यू हो जाएगा पाई आर वन, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अगर देखा जाए एल वन के लिए कितना हो जाएगा पाई आर वन, ठीक है, पाई आर वन, पाई का वैल्यू कितना है बाईस बटे सात, R one zero point five, तो twenty two into zero point five बटे सात हो जाएगा। तो ट्वेंटी टू को जीरो पॉइंट फाइव से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कम्प्लीटली इलेवन बटे सेवन हो जाएगा। ये आपका सेंटीमीटर निकलेगा इलेवन बटे। उसी प्रकार से एल टू वैल्यू क्या है, पाई are to, पाई हो जाएगा बाईस बटे सात, are to are to का वैल्यू है वन, यानी कि ये बाईस बटे सात ही होगा। वन पॉइंट जीरो का मतलब वन ही है, ठीक है, वन पॉइंट जीरो का मतलब आपका वन ही होगा। उसी प्रकार से ये वैल्यू आप लोग याद रखिएगा, इलेवन बटे सेवन और ट्वेंटी टू बटे सेवन। अब एल एल थ्री जैसे कि यहाँ पे लिखते हैं, एल थ्री का value pi R three, pi का मान बाईस बटे सात, आर थ्री तो आर थ्री क्या था one point five, one point five, यहाँ से पॉइंट हटा नीचे जीरो आएगा, ऊपर ऊपर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ऊपर ऊपर से अगर मल्टीप्लाई कर किया जाए तो हो जाएगा आपका थर्टी थ्री बटे सेवन। उसी प्रकार से L four pi R four, तो बाईस बटे सात गुना आर फोर का वैल्यू कितना हो जाएगा टू, क्योंकि हर बार जीरो पॉइंट फाइव बढ़ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी फोर बटे सेवन। इस प्रकार से एपी क्या हो जाएगा, पहला क्या आया था इलेवन बटे सेवन, दूसरा बाईस बटे सेवन, तीसरा तैतीस बटे सेवन और चौथा चौवालीस बटे सेवन। ये एपी बन गया। यहाँ पर बात किया जाए ए का वैल्यू हो जाएगा इलेवन बटे सेवन और डी का वैल्यू हो जाएगा बाईस बटे सात में इलेवन बटे सेवन घटा दिया जाए तो इलेवन बटे सेवन ही बचेगा। और एन का वैल्यू क्वेश्चन के अनुसार तेरह दिया हुआ, क्या निकालना है, तेरह पदों तक योग निकालना है, यानी कि एस थर्टीन, फॉर्मूला एन बटे two, two A plus N minus one into D. अब आप लोग आगे बना सकते हैं, थोड़ा सा इसको बढ़ाते हैं, थर्टीन बटे टू, टू ए, ए का वैल्यू इलेवन बटे सेवन, उसको टू से गुना करेंगे तो टू इंटू इलेवन यानी कि बाईस बटे सात, एन का वैल्यू थर्टीन, तो थर्टीन में वन गया तो ट्वेल्व हो जाएगा, और डी का वैल्यू है आपका इलेवन बटे सात। तो यहाँ पर भी लिख सकते हैं हम थर्टीन बटे टू, ट्वेंटी टू बटे सेवन प्लस ट्वेल्व को इलेवन से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे देख लेते हैं वन टू वन टू यानी कि one thirty one thirty two, तो हो जाएगा वन थर्टी टू बटे सेवन। अब ये भिन्न का जोड़ हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे भिन्न का जोड़ करते हैं तो कितना आता है, यहाँ लिखते हैं थर्टीन बटे टू इंटू ये हो जाएगा नीचे सेवन, वन थर्टी टू और ट्वेंटी टू कितना हो जाएगा वन फिफ्टी फोर। तो टू का टेबल से वन फिफ्टी फोर कितना हो जाएगा, सात दुगनी चौदह, सतहत्तर, और ये सेवन से सतहत्तर कटेगा ग्यारह बार में, थर्टीन इंटू इलेवन कुल मिला के आंसर आएगा। तो थर्टीन इंटू इलेवन कितना हो जाएगा वन फोर्टी थ्री। तो ये आपका आंसर हो जाएगा वन फोर्टी थ्री का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का पिक्चर आपका है फाइव पॉइंट फाइव। यहाँ दिया हुआ है कि दो सौ लट्ठों को ढेरी के रूप में, ठीक है, रखा जाता है। सबसे नीचे वाले पंक्ति में बीस लट्ठे, उसके अगले पंक्ति में अठारह लट्ठे, और ये दो सौ लट्ठे जो है कितने पंक्तियों में रखे जाएंगे तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे हैं ये भी आपको बताना। चलिए, तो सबसे पहले इस डेटा के जरिए हम A P पहले निकालते हैं, पहले A P को लिखते हैं। तो अगर बात किया जाए, पहला है बीस, ठीक है, और यहाँ पर जैसे कि कुछ क्वेश्चन जो है मिसिंग है, पहला बीस है, उसके बाद उन्नीस है, फिर अठारह है, ठीक है, एक लाइन यहाँ पर गायब है, ठीक है ना। पहले बीस है, उसके बाद उन्नीस है, उसके बाद अठारह है, फिर सत्रह, इस प्रकार से लट्ठे लग, लगता हुआ जा रहा है। तो अगर A P देखा जाए, आप लोग बुक देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर मिसप्रिंट है कुछ, यहाँ पे नाइनटीन जो है ना छूटा हुआ है। तो अगर A P देखा जाए तो पहले ट्वेंटी, फिर नाइनटीन, फिर एटीन, ऐसे करते करते जो है वो आगे बढ़ेगा। और नेक्स्ट देखा जाए तो टोटल जो लट्ठे हैं वो है टू हंड्रेड। तो एस एन का वैल्यू हो जाएगा आपका टू हंड्रेड, ए का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी और डी का वैल्यू हो जाएगा नाइनटीन में ट्वेंटी को घटाएंगे तो माइनस वन। हमें क्या निकालना है, एस एन का वैल्यू निकालना है, जिसमें से एन हमें फाइंड करनी है, ठीक है ना, एस एन के थ्रू से। और दूसरा बात अगर किया जाए तो सबसे ऊपरी लाइन में कितना लट्ठे है वो भी निकालना है। चलिए एस एन के फॉर्मूला से एन पहले निकालते हैं। तो हम लोग जानते हैं एस एन का वैल्यू होता है एन बटे two, two A plus N minus one into D. अब वैल्यू को पुट करते हैं, एस एन के जगह पर two hundred equal to N कितना है, एन एक्चुअल में फाइंड करनी है, एन बटे टू, टू ए, ए का वैल्यू ट्वेंटी, तो two A equal to forty हो जाएगा। एन फाइंड करनी है, डी के जगह पर माइनस वन ब्रैकेट में, क्योंकि मल्टीप्लाई का रिलेशन, ये ऊपर चला जाएगा तो फोर हंड्रेड हो जाएगा यहाँ पर इक्वल टू एन, और ये हो जाएगा आपका फोर्टी प्लस, इस ब्रैकेट को तोड़ते हैं तो माइनस एन हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस वन, Four hundred equal to n forty minus n plus one. तो कुल मिला के क्या हो जाएगा, four hundred equal to n, forty और वन कितना हो जाएगा, फोर्टी वन माइनस एन। अब इस ब्रैकेट को हटाते हैं तो forty one n minus n square, इसको अरेंजमेंट करते हैं, इस फोर हंड्रेड को बराबर के इधर लाते हैं या फिर इन दोनों को इधर लाते हैं, तो माइनस एन स्क्वायर इधर जाएगा तो प्लस एन स्क्वायर हो जाएगा, इधर लिखते हैं प्लस एन स्क्वायर हो जाएगा। अब ये जो है फोर्टी वन एन इधर जाएगा तो माइनस फोर्टी वन एन हो जाएगा और ये प्लस फोर हंड्रेड इधर ही रहेगा। ये द्विघात समीकरण बन गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब ये बन गया तो एक ऐसा संख्या सोचिए जिसको प्लस या माइनस करने पर फोर्टी वन आएगा, मल्टीप्लाई करने पर फोर हंड्रेड आएगा। ठीक है, तो क्या होना चाहिए, सिक्सटीन, ठीक है, sixteen plus twenty five, sixteen को ट्वेंटी फाइव से अगर ट्वेंटी फाइव को सिक्सटीन से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हंड्रेड आ जाएगा, और ट्वेंटी फाइव को सिक्सटीन से अगर हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे ट्वेंटी फाइव, ठीक है, यहाँ पर लिखते हैं sixteen plus twenty five n plus four hundred. एक बार आप लोग चेक कर लीजिए, ट्वेंटी फाइव को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर हंड्रेड और फिर ट्वेंटी फाइव को सिक्सटीन से प्लस करते हैं तो फिर फोर्टी वन आ जाएगा। चलिए ठीक है, हम्म तो यहाँ पर कुल मिलाकर के एन स्क्वायर, इस ब्रैकेट को तोड़ते हैं तो माइनस सिक्सटीन एन, फिर ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव एन, फिर plus four hundred equal to zero. ये वैल्यू को आप लोग याद रखिएगा। अगला स्टेप में हो जाएगा आपका इनको और इनको कॉमन लेंगे, ठीक है ना, ये वाला और इनको कॉमन लेना है। तो यहाँ पर लिखते हैं, कॉमन लेते हैं, पहले उतारते हैं क्या है, n square minus sixteen n, फिर आपका हो जाएगा minus twenty five n plus four hundred equal to zero. इन दोनों में से अगर n को कॉमन लेंगे तो n minus sixteen बचेगा, और माइनस इन दोनों में से अगर हम पच्चीस को कॉमन लेते हैं तो बचेगा n minus sixteen. अब यहाँ पे माइनस क्यों आया, क्योंकि प्लस को हम लिख सकते हैं दो माइनस में, एक माइनस यहाँ आएगा और एक माइनस जो है वो नीचे यहाँ पर आ जाएगा। चलिए बराबर जीरो। अब जो ब्रैकेट के अंदर वाला उसको एक तरफ लिखेंगे और जो ब्रैकेट के अंदर नहीं है उसको एक तरफ लिखेंगे।
चलिए इस प्रकार से ये वैल्यू आ जाएगा n minus sixteen equal to zero, इधर भी n minus twenty five equal to zero, ये हो जाएगा n equal to sixteen, यहाँ भी n equal to twenty five, ठीक है। तो n का वैल्यू क्या आ गया सिक्सटीन एंड ट्वेंटी फाइव। अगर हम n को सिक्सटीन रखते हैं तो ए सिक्सटीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, ए सिक्सटीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन डी होता है फॉर्मूला में, सिक्सटीन सिक्सटीन का फॉर्मूला क्या होता है ए प्लस फिफ्टीन डी, है ना। ए का वैल्यू कितना था, ए का वैल्यू था ट्वेंटी और फिफ्टीन इंटू डी का वैल्यू कितना था माइनस वन, तो हो जाएगा twenty minus fifteen, twenty minus fifteen यानी कि पाँच। और यहाँ पर अगर ए का वैल्यू ट्वेंटी फाइव रखते हैं तो कितना आएगा, हमें निकालना ए सिक्सटीन का वैल्यू, मतलब कि ए प्लस फिफ्टीन डी, और ए का वैल्यू था ट्वेंटी, पंद्रह माइनस वन मल्टीप्लाई में, और अच्छा एन का एन यहाँ पर यहाँ पर एक मिनट एक मिनट यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा ए ट्वेंटी फाइव का यहाँ पे वैल्यू निकालना पड़ेगा, A twenty five sorry sorry A twenty five का वैल्यू यहाँ पर निकालते हैं, एन ट्वेंटी फाइव है ना, तो ए ट्वेंटी फाइव का वैल्यू यहाँ पे निकलेगा ना, फॉर्मूला आता है A plus twenty four D, A का value twenty, twenty four into D का वैल्यू माइनस वन, ट्वेंटी यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फोर, यहाँ पे माइनस फोर, तो देखिए यहाँ पे माइनस फोर आया तो ये तो नहीं हो सकता है, तो आंसर क्या हो जाएगा फाइव, ठीक है, आंसर हो जाएगा फाइव, मतलब सबसे ऊपर में जो है वो पांच लट्ठे होगा। और चलिए अगला देख लेते हैं, ये आपका है क्वेश्चन नेक्स्ट, ध्यान से इसको पढ़िए। क्वेश्चन है एक आलू दौड़ में प्राथमिक स्थान पर एक बाल्टी रखी हुई है, ये जो बाल्टी रखा हुआ जो पहले आलू से पांच मीटर की दूरी पर है, पहले आलू यहाँ पर है इससे पांच मीटर की दूरी में है, तथा अन्य आलू को एक सीधी रेखा में परस्पर तीन मीटर की दूरियों पर रखा गया है। हर एक बार तीन तीन मीटर की दूरी में हर एक आलू को रखा गया। दस आलू रखे गए हैं, टोटल का टोटल दस आलू है। प्रत्येक प्रतियोगी बाल्टी, यहाँ पे बाल्टी होगा, से चलना प्रारंभ करती है, निकटतम आलू को उठाती है और फिर दूसरा आलू उठाने के लिए वापस दौड़ती है। मतलब ये उठाती है फिर यहाँ रखेगा, फिर वापस जाएगा, फिर रखेगा, फिर जाएगा, फिर रखेगा, फिर जाएगा, तो इस प्रकार से बार बार आएगा और जाएगा, है ना। उसे उठाकर वापस बाल्टी में दौड़ती है और वह ऐसा तब तक करती रहती है जब तक सभी आलू बाल्टी में ना आ जाए। तो इसमें प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी ये हमें फाइंड करनी है। डेटा को एक बार ध्यान से देखिए, पहला पांच मीटर का दूरी है और बार बार तीन तीन मीटर का है, ठीक है। टोटल आलू दस है। तो इससे हम क्या लिखते हैं, पहले हम इस डेटा से एक AP बना लेते हैं, ठीक है। तो पहला आलू देखिए, जैसे कि ये डेटा है, यहाँ है मान लिया जाए पहला आलू, यहाँ है दूसरा आलू, तो ये ये है बाल्टी। तो यहाँ से एक बार दौड़ा पांच, पहला आलू पांच था, फिर तीन था, और फिर दौड़ने के लिए रखने के लिए दोबारा दौड़ेगा, तो एक बार यहाँ से दौड़ा, एक बार यहाँ से वापस दौड़ा, तो पांच और पांच दस हो जाएगा। एक बार आलू को, पहला आलू को रखने के लिए उसको दस मीटर की दूरी दौड़ना पड़ेगा, ठीक है। और फिर दूसरे के लिए फिर कितना दौड़ना पड़ेगा, पांच और फिर इधर तीन, आठ आगे, फिर आठ इधर पीछे, आठ आठ सोलह। तो इस प्रकार से आगे बढ़ते चला जाएंगे, ठीक है ना। तो पहला आलू के लिए, फर्स्ट आलू के लिए कितना दौड़ेगा, यहाँ पर अच्छा से लिखते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे पहले आलू पर आ, पहले आलू तक दौड़कर जाने और आने में तय दूरी, ठीक है। आप लोग लिखिए पहले आलू तक दौड़कर जाने और आने में तय दूरी, तो कितना हो जाएगा टू इंटू फाइव यानी कि टेन। और दूसरे आलू के लिए तो टू इंटू एट था यानी कि सिक्सटीन। और तीसरे आलू के लिए टू इंटू कितना हो जाएगा, इधर फाइव फिर इधर थ्री फिर इधर थ्री, सिक्स और फाइव कितना हो जाएगा इलेवन, और इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू। तो इस प्रकार से AP क्या बन जाएगा, AP बन जाएगा टेन सिक्सटीन ट्वेंटी टू, ऐसे चलता जाएगा। तो ए का वैल्यू टेन, डी का वैल्यू सिक्स और और यहाँ पर क्या हो जाएगा एन, टोटल आलू का संख्या दस था, हमें क्या निकालना है एस टेन का वैल्यू। फॉर्मूला होता है एन बटे two, two A plus N minus one into D. तो पुट करते हैं वैल्यू को, एन का वैल्यू कितना टेन, तो टेन डिवाइड बाय टू यानी कि फाइव हो जाएगा। टू ए, ए का वैल्यू है टेन, टेन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी हो जाएगा। एन हो गया टेन, टेन में वन गया तो नाइन हो जाएगा, और डी का वैल्यू है आपका सिक्स, फाइव ट्वेंटी प्लस नौ छक चौवन, फाइव इंटू कितना हो जाएगा सेवेंटी फोर, और सेवेंटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ सत्तर मीटर कुल दौड़ेगा, ठीक है। तीन सौ कुल उसका।